नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकश भाग्यफल में। मैं हूं आपके साथ अंकुश श्रीवास्तव। कुंडली में आठवां घर अर्थात आठवां भाव ससुराल का भाव कहलाता है और आठवां भाव राशि की स्थिति से ये पता चलता है कि आपकी कुंडली में ससुराल से धन प्राप्ति योग है या फिर नहीं, क्योंकि अष्टम भाव में बैठे हुए ग्रह उस व्यक्ति को कैसा ससुराल मिलेगा इस बात का निर्धारित करना है। और इस विषय पर हमें विस्तार से जानकारी देने के लिए जुड़ रहे हैं ज्योतिष परिषद एवं शोध संस्था अध्यक्ष ज्योतिषाचार्य पंडित पुरुषोत्तम गौड़ जी। आचार्य जी प्रणाम, आपको बहुत स्वागत है आपका।
जी आयुष्मान, श्री राम जय राम जय जय राम मेरे राम की जय हो।
तो आज के विषय पर विस्तार से चर्चा करेंगे, आचार्य जी से जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपके मन में भी कोई शंका है, कोई परेशानी अगर आपके जीवन में चल रही है तो आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं और आचार्य जी से अपनी समस्या का हल जान सकते हैं। हमारा नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है जिस पर आप कॉल कर सकते हैं। 01207153787, 01207153826। और बिना देरी किए अब आचार्य जी से जानेंगे जो आज का हमारा विषय है। आचार्य जी, बताया जाता है कि कुंडली में जो आठवां भाव होता है, जो आठवां घर होता है, वो ससुराल का होता है। अब ससुराल कैसा मिलेगा और क्या स्थिति रहने वाली है, धन प्राप्ति होगी नहीं होगी, ये किस पर निर्भर करता है, और अगर भाव जो है वो अच्छी नहीं है, मजबूत नहीं है, तो उसे मजबूत करने के लिए क्या कुछ उपाय किए जा सकते हैं?
देखिए अंकुर जी, ससुराल पक्ष से धन मिले या नहीं मिले, लेकिन सम्मान मिलता है कि नहीं मिलता, ससुराल से सहयोग मिलता है कि नहीं मिलता, ससुराल पक्ष से आपको जो धर्मपत्नी मिली है वो आपके सहयोग में सही खड़ी रहती है नहीं रहती, इन तमाम बिंदुओं को लेकर के आज आपने ये प्रसंग रखा है।
जी। बिल्कुल।
मैं समझता हूं कि ये सभी दर्शकों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और आने वाली युवा पीढ़ी के लिए बड़ी महत्वपूर्ण है। इसको समझने की जरूरत है कि जब जिस कुंडली में अष्टम भाव पर शुभ ग्रहों की दृष्टि हो, जैसे शुक्र की दृष्टि हो, शुक्र स्वयं अष्टम भाव में बैठे हों, तो फिर अच्छी ससुराल प्राप्त होती है।
जी।
अच्छी से मतलब है कि आपकी धर्म पत्नी को सही मार्गदर्शन ससुराल वाले करेंगे, आपके परिवार को व्यवस्थित करने में, आपके परिवार की वृद्धि करने में, आपको सम्मान देने में, अपनी बेटी को वो सही मार्ग पर चलाने का प्रयत्न करते हैं।
जी।
जब ऐसा होता है तो, और नहीं तो आजकल अधिकांश ससुराल वालों की ये शिकायत लड़कों वालों की तरफ से होती है कि इनके घर वालों की तरफ से ही इनको सही राय नहीं दी जा रही है, सही मार्गदर्शन नहीं किया जा रहा है, इसलिए बच्ची का खुद का घर बिगाड़ा जा रहा है।
हम्म हम्म
और ये मेरे पास दिन भर में यदि मैं 50 जन्मपत्री देखता हूं तो 20 लोग यही कहने वाले होते हैं, क्योंकि आजकल हर दूसरा व्यक्ति ये ससुराल से तंग आकर के और केस आदि इनके तलाक के लग जाते हैं और उससे परेशान होते हैं।
हम्म हम्म जी।
यहाँ तक कि कई लोग तो बेचारे लड़के वाले रोते हैं, चिल्लाते हैं कि मर गए, क्या करें, तो बड़ा मुश्किल होता है, सुन करके बड़ा कष्ट होता है।
हम्म
ऐसे में ससुराल पक्ष को जरूर देखना चाहिए और यदि ना मिले तो इससे बढ़िया है कि कुंवारा रह ले, लेकिन व्यक्ति को कम से कम ये सुयोग देख करके ही शादी करनी चाहिए, नहीं तो आगे जाके कष्ट होना होता है।
जी।
कुंडली में सप्तमेश और द्वितीय एक साथ यदि होते हैं तो कोई एक ग्रह इन दोनों भावों का स्वामी होता है।
हम्म
उस पर शुक्र की जैसे हमने बोला कि दृष्टि हो तो ससुराल बहुत अच्छा मिलता है, मान सम्मान करने वाला मिलता है।
हम्म
यदि कुंडली में नवमेश और पंचमेश का योग हो और नवमेश और द्वितीय से योग हो, दशामेश एकादश भाव का स्वामी यदि एक साथ बैठे हो, यानी दसवां भाव जो है और चौथा भाव, तो 2, 4, 5 और 9 घर में एक साथ यदि ये बैठे हैं तो ससुराल से मान सम्मान, अच्छी लड़की और आपके परिवार को सही मार्गदर्शन देने वाला कार्य होता है।
हम्म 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 जी।
आज वो दहेज वाला पीड़ा तो खत्म हो गई। आज लोग लड़के वाले दहेज मांगना बंद कर दिया। दहेज के नाम पे तो उनका मुख बंद हो गया। वो तो एक ही कहना होता है कि अच्छी लड़की, अच्छी की परिभाषा है जो हमारे परिवार को चला सके, हमारे परिवार में एडजस्ट हो सके और हमारे परिवार को लेकर के चिंतन करे अच्छा कैसे हो, ऐसी लड़की चाहिए। दहेज वाली प्रथा तो खत्म हो गई। दहेज तो आप कोई मांगता नहीं है, और मांगता है तो कोई बहुत ही बहुत ही दुस्साहस कर रहा है, क्योंकि दहेज से तो लोग परहेज करने लगे। अब तो अच्छी लड़की चाहिए होती है और उसमें अच्छे ग्रह यदि आप देखते हैं तो ये आपका जीवन सब है एक प्रसन्न कर देने वाला, जीवन को स्वर्ग बना देने वाला कार्य होता है। इसलिए कुंडली में जरूर जब भी आप शादी करें बेटे की या बेटी की भी करें, बेटी का भी देखना चाहिए कि ससुराल कैसा है।
हम्म जी।
ऐसा नहीं कि बेटे का ही ससुराल देखना होता है, बेटी का भी ससुराल कैसा है, तो वो अपने पति और पत्नी दोनों का देखा जा सकता है।
हम्म
इससे
जी बिल्कुल बिल्कुल आचार्य जी।
है तो लड़की को जो है ससुराल सातवें घर में होता है तो लड़की को अच्छा ससुराल मिलता है, जो लड़की की देखभाल करे, लड़की का भविष्य बनाए, लड़की के लिए चिंतन करे, लड़की का सम्मान करे, ऐसा ससुराल मिलता है। दरअसल लड़की लड़की नहीं, लड़के का भी होना चाहिए। कई कई एक मैं कह सकता हूँ लड़के वाले भी बहुत गलत होते हैं, इसके कारण संपूर्ण लड़के वाले बर्बाद है। कई लड़के वाले गलत होते हैं, संपूर्ण लड़के वाले बदनाम है। तो ये सब चीजों को देख करके जब करते हैं और उसके बाद होता है तो फिर परमात्मा की इच्छा है, तो ये सब चीज जरूर देखनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल आचार्य जी, हर एक चीज़ देख के सोच समझ के ही जो है बड़ा फैसला, क्योंकि ज़िंदगी का अहम फैसला होता है, लेना चाहिए। आचार्य जी हमारे साथ दर्शक भी जुड़ रहे हैं, उनका भी रुख कर लेंगे। कॉलर्स हमारे साथ हैं, बहुत स्वागत है, सवाल कर सकते हैं।
हेलो।
जी
हाँ गुरुजी, आपके चरणों में सत सत प्रणाम।
जी आयुष्मान, श्री राम जय राम जय जय राम, मेरे राम की जय हो।
अंकुर जी आपको भी नमस्कार, अंकुर जी को भी।
बिल्कुल बिल्कुल, नमस्कार जी, स्वागत है,
हाँ, आपकी कृपा से गुरुजी सब काम हो रहे हैं हमारे साथ। आपने जो उपाय बताए उपाय करते हैं, उपाय से काम होते हैं। हमारी बच्ची की शादी भी हो गई।
बहुत शुभकामनाएं
वाह, बधाई हो आपको, बहुत बधाई है, बहुत शुभकामनाएं।
आपको तो आपकी कृपा से सब काम हो रहे हैं, राम जी की कृपा से सब काम हो रहे हैं। आपने जो बताया उपाय सब कर दिए हमने, उससे सब काम हो रहे हैं हमारे।
मेरे राम,
आपको तो भगवान ही मानते, भगवान ही आप।
मेरे राम। नहीं नहीं नहीं, भगवान तो भगवान होते हैं, लेकिन हमारा प्रयत्न होता।
हाँ, लेकिन आपके उपाय बताए सब काम हो रहे तो भगवान ही मानते हैं आपको।
देखिए अंकुर जी, अब हमारा प्रयत्न जो है वो कितना अच्छा रंग लाता है कि हमारे दर्शक ऐसी खुशी लेके आते हैं, तो उससे ज्यादा खुशी की बात और क्या हो सकती है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल,
एक माता पिता जैसे अपने अपने शिष्य अपने बच्चों के लिए काम करता है, ऐसे ही एक गुरु अपने शिष्यों के लिए पूरी ताकत लगा देता है कि मेरे शिष्य का उज्जवल भविष्य बने, वो खुशी दिखाई दे और ऐसी प्रसन्नता उनके चेहरे पर हो। आज संपूर्ण संसार देख रहा है आपको कि आप कितनी खुशी से बात कर रहे हैं, तो एक प्रेरणादायक है। आपको बहुत मंगल शुभकामनाएं। और ऐसे व्यक्ति भी कम होते हैं जो साफ बात कहें कि जब काम बन जाते हैं, कई लोग कहते हैं कि हो गया काम, अब क्या करना है फोन करके, लेकिन ऐसे व्यक्ति का भी बहुत सम्मान है जो काम होने के बाद भी याद कर रहे हैं।
जी
नहीं तो आज तो सब स्वार्थी लोग अधिकांश बताते हैं कि स्वार्थी हैं और लोग काम होने के बाद नमस्कार भी नहीं करते।
जी,
लेकिन आपका बड़ा धन्यवाद है कि आप कर रहे हैं और प्रशंसा इस बात की कर रहे हैं कि बताया गए कार्य किए तो काम बना। ये बात सही है कि काम करने से ही काम बनता है। जी, बहुत मंगल शुभकामनाएं।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुभकामनाएं आपको। हाँ आचार्य जी, और भी कॉलर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका भी रुख करेंगे। बहुत स्वागत है, आप बताइए क्या जानना चाह रहे हैं।
जी
हेलो।
जी नमस्कार,
जी।
नमस्कार मैडम। नमस्कार मैडम, मेरी बच्ची का नाम है मासूम, उसकी डेट ऑफ बर्थ है 23 फरवरी 1997। उसकी शादी कब तक हो जाएगी ये जानना है।
समय और जगह बता दीजिए, जन्म स्थान।
मैम जयपुर, और समय है शाम के 4:05।
जी
जी जी जी जी। देखिए, बेटी की शादी के लिए आप पूछना चाहती हैं। मंगल की महादशा है, कर्क लगन में बच्ची ने जन्म लिया है और मासूम जो है दो बहन भाई होते हैं और इनका बृहस्पति नीच का पति के घर में बैठा हुआ है 13 डिग्री पर। मंगल की महादशा है, मांगलिक बच्ची नहीं है पर मंगल की महादशा। मंगल दसम और पंचम भाव का स्वामी हो रहा है और कर्क लगन से सिंह राशि में स्थित मंगल का क्रियात्मक स्वभाव बड़ा शुभ है और वृद्धि देने वाला है। इनकी शादी की बात करें तो देखिए 2025 में फरवरी के बाद जाकर के संयोग बनेगा और वो स्थायित्व देने वाला होगा। बहुत मंगल शुभकामना आपको, आपकी बेटी का अच्छा और बहुत बढ़िया रिश्ता मिलेगा, दो बहनों वाला परिवार मिलेगा, सह नाम का लड़का मिल सकता है और कोई सरकारी जॉब वाला बच्चा मिल सकता है। आपको बड़ी मंगल शुभकामना।
जी बिल्कुल। आचार्य जी, दर्शक हमारे साथ लगातार जुड़ रहे हैं और उनसे बातचीत करते हैं। बहुत स्वागत है, बताइए क्या जानना चाह रहे हैं आप?
हेलो
जी नमस्कार।
हेलो
जी आपकी आवाज मिल पा रही है, सवाल कीजिए।
हेलो हेलो,
आराम से बोलिए, आपकी आवाज मिल रही है आप
आपकी आवाज मिल रही है, आप सवाल कीजिए अपना।
देवी से नंबर बोल रहा हूँ जयपुर से।
जी।
हेलो, पंडित जी बात करनी थी।
क्या जानना चाह रहे हैं आप?
बच्चे की तबीयत ठीक नहीं रहती।
देखिए अग्रवाल साहब, आपके बच्चे की तबीयत ठीक नहीं रहती, आपने सिंह लगन में प्रश्न किया है और आज 25 जुलाई 2023 को 7:36:40 पर प्रश्न किया। इसमें आपको बता दें कि बच्चे की तबीयत निश्चित रूप से खराब नहीं हो सकती। क्यों खराब हो सकती है? क्योंकि यहाँ गुरु चांडाल योग बना हुआ है और ये बच्चा काफी <clears throat> परेशान रहता है, दवाइयां काम नहीं कर रही और इनको कई रिएक्शंस आदि हो जाते हैं। आप कृपा करके इसके लिए आप ऐसा करें, कोई डरने की जरूरत नहीं है, कोई एलर्जी टाइप भी होती है। मंगलवार के दिन हनुमान जी के चरणों में इनको ले जा करके प्रणाम कराएं और उनके सीधे पैर से सिंदूर लाके इनके मस्तक में तिलक लगाएं और ऐसा नियम से करें। 21 मंगलवार कर दें और मंगलवार को यदि वो उनकी मान लीजिए बैठने की थोड़ी श्रद्धा बनती है तो हनुमान चालीसा का पाठ कराएं। साथ में गुड़, भुने हुए गुड़ और भुने हुए चने दोनों हनुमान जी के चढ़ा करके बंदरों को खिलाए और 1.25 किलो या 5.25 किलो केले बच्चे के हाथ से बंदरों को दें, बच्चे के ऊपर से उछार करके दें, अवश्य वो ठीक होंगे और स्वस्थ होंगे। और दीन दयाल विरद संभारी हरऊ नाथ मम संकट भारी, इस चौपाई का जाप करवाएं। बहुत मंगल शुभकामनाएं।
जी और भी कॉलर्स हमारे साथ हैं आचार्य जी, उनका भी रुख कर लेते हैं। बहुत स्वागत है, बताइए क्या जानना चाह रहे हैं आप?
हेलो, राधे राधे पंडित जी।
राधे राधे जी।
पंडित जी, मैंने अपने भाई के बारे में पूछना, उसकी डेट ऑफ बर्थ है 16 जनवरी 2002, टाइम रात के 11:35 और पठानकोट में हुआ, पंजाब में, नाम है नरेंद्र सिंह। पंडित जी, मैंने पूछना था कि इसको गुस्सा बहुत आता है और हमारा बात भी नहीं सुनता, कहना नहीं मानता, और इसको जॉब मिलेगी सरकारी तो कौन से सन में मिलेगी?
देखो जी, ये बच्चा बहुत अच्छा है, पूजा कुमारी बहुत अच्छा लड़का है, बहुत ही श्रेष्ठ विचारधारा का बच्चा है। और आपको एक बता दें कि इसको जॉब मिलेगी, लेकिन आप इसको बहुत ज़्यादा डांटना पीटना मत करो और इसको थोड़ा समझा करके प्यार से प्रेम से ही काम आएगा, क्योंकि ये बच्चा प्रेम से तो बहुत जल्दी काबू में हो जाता है और कोई इसके साथ दुस्साहस करके झगड़ा आदि करे तो फिर ये झगड़े पर उतारू हो जाता है और अप्रिय बोलने लगेगा। इसलिए आप इनको प्रतिदिन संध्या के समय किसी भी गणेश मंदिर में जाकर के और दीपक जलवाएं और बुधवार को मूंग के लड्डू का भोग लगवाएं और वो लड्डू का प्रसाद खुद ही खिलाएं इसको, अवश्य ठीक होगा, एकदम बहुत बढ़िया शानदार तरीके से आगे बढ़ेगा।
बिल्कुल, बहुत शुभकामनाएं आपको। और भी कॉलर्स हमारे साथ हैं आचार्य जी, उनका भी रुख कर लेंगे। बहुत स्वागत है, बताइए क्या जानना चाह रहे हैं आप?
नमस्कार जी, मैं मेरी बच्ची के बारे में पूछ रहा था। आंचल शर्मा नाम है उसका। उसका डेट ऑफ बर्थ है 15 सितंबर 1995, सुबह 9 बजे, है ना, जयपुर में।
जी।
इसकी एक साल पहले शादी हुई। इसका दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा? इसके बच्चा और सरकारी नौकरी लगेगी या नहीं लगेगी?
समय क्या है जी? समय और शहर?
समय सुबह 9 बजे,
और शहर
जयपुर।
जयपुर।
जयपुर। देखिए, आपका बहुत स्वागत है और ये बात सही है कि आप बेटी के लिए पूछ रहे हैं। ये बेटी ने तुला लगन में जन्म लिया है और राहु की महादशा चल रही है, राहु इनका लगन में बैठा हुआ है। हालांकि राहु 3 डिग्री पर है तो बहुत ज्यादा राहु कोई प्रभावी नहीं हो सकता, लेकिन राहु की महादशा होने के कारण इनको भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सामंजस्य बैठाना पड़ेगा, क्योंकि बच्ची में क्रोध बहुत है और क्रोध होने के कारण कई बार अपनी भाषा पर नियंत्रण, शब्दों पर नियंत्रण रहता, बोलने में शब्दों पर नियंत्रण नहीं रहता और शब्दों के नियंत्रण खो जाने के कारण इनको काफी संघर्ष का सामना करना पड़ता है ससुराल में। परिणामवश यह है कि इनको धैर्य रखना चाहिए और इसके रिजल्ट्स बहुत खराब मिलते हैं। इसे मैं निवेदन करूंगा कि बच्ची बहुत धैर्य से काम लें और उच्च कोटि के विचार रख करके और संपूर्ण संसार को अपना ससुराल मान करके, ससुराल को ही संपूर्ण संसार माने, ऐसा करने से इनको ठीक रहेगा। पर सोमवार के दिन गाय को चावल उबाल करके, ठंडा करके, बूढ़ा और घी डाल करके रोली के छींटे देकर गाय को खिलाएं। ऐसा 5 सोमवार करें तो इनका सब ठीक रहेगा, दाम्पत्य जीवन भी ठीक रहेगा। बड़ी मंगल शुभकामना।
जी बिल्कुल।
आचार्य जी, एक और कॉलर हम ले लेते हैं और उसके बाद फिर राशियों का रुख कर लेंगे। बहुत स्वागत है, आप क्या जानना चाह रहे हैं बताइए। आवाज मिल रही है आपको?
हेलो, मैं सुरेंद्र बोल रहा हूँ सुजानगढ़ से।
जी जी, नमस्कार सुरेंद्र जी, स्वागत है।
आपको भी बहुत बहुत नमस्कार आचार्य जी, आपके चरणों में मेरा शत शत नमस्कार है।
जी आयुष्मान श्री राम जय राम जय राम मेरे राम की जय हो।
मैं ये पूछ रहा हूँ आचार्य जी कि शिवलिंग पे मैं 18 साल से शाम को 5 बजे जल चढ़ाता हूँ मंदिर जाके, क्योंकि सुबह है ना औरतें बहुत ज्यादा रहती है ना, तो वहाँ भीड़ में मैं जा नहीं सकता औरतों के अंदर। तो ये इसको क्या करें, या तो फिर मैं घर पे ही चढ़ाता रहूँ जल, क्यों मेरे पास ना ये पारे का शिवलिंग और ये नर्मदा शिवलिंग दोनों हैं। इसके बारे में बताएं कि शाम को मैं चढ़ाता हूँ, दूध भी चढ़ाता हूँ, पानी जल है गंगा जल मिला हुआ चढ़ाता हूँ शाम को 5 बजे।
देखिए, आपने ये सही कहा कि आप सुबह नहीं जा सकते हैं, तो इसका क्या है, शाम को चढ़ा सकते हैं कि नहीं, ये बात सही है। लेकिन आपको मैं बता दूं, सावन के महीने में समुद्र मंथन हुआ था, इसलिए भगवान को जल चढ़ाना होता है और शिवलिंग पर जल चढ़ाने का खास महत्व होता है। लेकिन जितना आप सुबह चढ़ाएंगे वो ज्यादा ठीक रहता है। संध्या के समय तो केवल प्रदोष काल में भगवान को सजाना चाहिए, यानी उनका श्रृंगार करना चाहिए, श्रृंगार होना चाहिए। क्योंकि विशेष रूप से भगवान शिव को जो है चंद्रमा धारण करके बैठे हैं, ये सोमवार को सबसे महत्वपूर्ण मानते हैं।
जी
और जहां तक बात करें तो सुबह और शाम में, तो आप शाम को नहीं सुबह चढ़ाएं।
ठीक
और औरतों के बीच जाने में कहाँ तकलीफ है, औरत माता बहन है हमारी, और माता बहनों के बीच जाने में कहाँ कष्ट है, आप तो जाइए और सुबह के टाइम जल चढ़ाएं, संध्या को श्रृंगार करें भगवान।
ठीक, बिल्कुल बिल्कुल आचार्य जी। और चलिए रुख कर लेते हैं बिना देरी के राशियों का। दर्शकों को बताते हैं आज का उनका दिन कैसा रहने वाला है।
तो आइए हम बात करते हैं सबसे प्रथम मेष राशि की। आज किसी के घर जाने का निमंत्रण आपको जरूर मिल रहा है और फिर घर से ही कोई सदस्य आपको कहीं चलने के लिए कहेगा। ऐसे में मना ना करें, वहां अवश्य जाकर आए। ये आपकी दशा और दिशा दोनों सुधारने वाला कार्य होगा। और अब बात करते हैं वृषभ राशि वाले लोगों के लिए। आज छात्रों को आज के दिन कुछ रचनात्मक कार्य करने का अवसर मिल रहा है। माता पिता का भरपूर साथ आज आपको प्राप्त हो रहा है। घर में कोई धार्मिक अनुष्ठान भी आज हो सकते हैं।
और अब आइए हम बात कर रहे हैं मिथुन राशि वाले लोगों की। प्रेम संबंध में है तो आज अपने प्रेमी के साथ कहीं बाहर जाने का प्लान आप जरूर बना सकते हैं। ये दूर रहते हैं तो उनके लिए कुछ स्पेशल करने का विचार आपके मन में आ रहा है। और अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कर्क राशि वाले लोगों के लिए। पेट दर्द की शिकायत आज बनी रहेगी, इसलिए बाहर का खाना ना खाएं और घर का पौष्टिक भोजन ही ग्रहण करें। परिवार में सभी के बीच आपसी प्रेम आज बढ़ता है। और अब आइए हम बात कर रहे हैं सिंह राशि वाले लोगों के लिए। नौकरी की खोज कर रहे हैं तो आज के दिन कुछ अच्छे ऑफर आपको मिल सकते हैं, लेकिन ध्यान ना देने से वो आपके साथ निकल सकते हैं, इसलिए इन्हें हाथ से ना जाने दें। और अब आइए हम बात कर रहे हैं कन्या राशि वाले लोगों के लिए। घर का माहौल धार्मिक रहेगा और शाम के समय मंदिर जाना भी हो सकता है। सभी साथ में मिलकर के कहीं घूमने जाने का प्लान आज आप बना सकते हैं। और अब आइए बात कर रहे हैं तुला राशि वाले सभी लोगों के लिए। मैनेजमेंट के क्षेत्र में जॉब कर रहे लोगों को आज अपनी ऑफिस की पॉलिटिक्स से बचकर के रहना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए उल्टा दाव पड़ सकता है और नौकरी खतरे में आज आ सकती है। और अब अगली राशि का रुख करते हैं वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए। परिवार में सभी आपसे खुश तो रहेंगे, लेकिन आप संतुष्ट नहीं दिखाई देंगे। किसी बात की चिंता आपको लगी रहेगी। ऐसे में अपने किसी मित्र से उस परेशानी को साझा करेंगे तो आज बेहतर रहेगा। और अब आइए हम बात करते हैं धनु राशि वाले लोगों के लिए। आज किसी के प्रति आकर्षण तो है, उसका बातचीत शुरू हो सकती है। ऐसे में उत्तेजित होने से बचना चाहिए और पहली बार में ही सब कुछ आपको नहीं कहना चाहिए। और बात करते हैं मकर राशि वाले सभी जातकों के लिए। किसी बात को लेकर के कुछ दिनों से आप परेशान तो हैं, पर उसका हल नहीं मिल पा रहा है, तो आज के दिन वह समस्या आपकी हल हो जा रही है, जिस कारण आपका मन बहुत बहुत प्रसन्नचित रहने वाला है। और अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मीन राशि वाले लोगों के लिए।
मीन राशि के जातकों, आज व्यापार को संवार पाना संभव हो रहा है। आपका प्रबंधन बहुत बेहतर होगा। आज इच्छित लक्ष्य को आप प्राप्त करेंगे। चर्चाओं में आज आप बहुत रहेंगे। कई अवसर लाभ के आपको प्राप्त होंगे, उन्हें लाभ के अवसरों को उठाएंगे। लेकिन जोखिम लेने की सोच रहे हैं वो ना करें तो ठीक रहेगा। लक्ष्यों को स्मार्ट वर्किंग बनाएंगे। कैरियर व्यापार पर जोर रखेंगे। महत्वपूर्ण सूचना मिलेगी। लंबित मामलों में तेजी आज आएगी। विनम्र रहें, सफलता का प्रतिशत ऊंचा रहेगा। चौं और श्रेष्ठ परिणाम बनेंगे। वाणिज्यिक कार्यों को गति देंगे। लक्ष्य आज आप साधने वाले हैं। यह है आज का हमारा अपना rashifal.
जी बिल्कुल बिल्कुल आचार्य जी, जिस तरीके से आपने बताया हमारे दर्शकों को आज का उनका दिन कैसा रहने वाला है, क्या कुछ आज के दिन उन्हें उपाय करना चाहिए और कौन कौन सी चीज़ें करने से बचना चाहिए, तो उम्मीद है कि हमारे दर्शकों के लिए तमाम जो उपाय हैं, तमाम जो आपने बताए हैं यहाँ पर, वो बहुत ही शुभकारी होंगे, बहुत ही लाभदायक साबित होंगे। इसके साथ ही हमारे दर्शक जो हमारे साथ जुड़े, उनको उन्होंने जो आपने उपाय बताए हैं वो भी उम्मीद है कि उनसे उनके काम जो है बिल्कुल बनते हुए नजर आएंगे। आचार्य जी बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
देखिए, बहुत बहुत आपका शुभ आशीर्वाद। लेकिन आज मंगला गौरी है अंकुर जी, तो मंगला गौरी का जो माता बहन खासतौर पे कुंवारी कन्याएं व्रत रखती हैं, तो ये कैसे करें आपको बता दें।
जी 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 हम्म
मंगला गौरी के व्रत के मौके पर सबसे पहले आप सुबह स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद साफ सुथरे कपड़े पहने और उसके बाद मंदिर में जाकर के आप माँ पार्वती की पूजा अर्चन करें और शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, विधि विधान से पूजा करें।
हम्म हम्म
और ये आप मान लीजिए कि मंगला गौरी का जो व्रत करते हैं उन्हें अच्छे व्रत की प्राप्ति होती है।
जी
खास तौर पर मंगला गौरी के व्रत में विशेष रूप से कुंवारी कन्या इस व्रत को करती हैं और जो सुहागन महिला वो भी करती हैं, क्योंकि जगत जननी माँ पार्वती की पूजा इसमें बहुत फलदायी होती है।
जी
तो सभी दर्शकों के लिए आज मंगला गौरी, मंगलवार के दिन गौरी की पूजा सुहागन भी करती हैं, व्रत भी रखती हैं, पति के व्रत रख करके लंबी आयु की कामना करती हैं और सावन के 4 सोमवार 4 मंगला गौरी का व्रत करती हैं, करना चाहिए।
ठीक जी हम्म
तो आज जो कर रही है उन्हें बहुत मंगल शुभकामनाएं।
बिल्कुल बिल्कुल आचार्य जी, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी। श्री राम जय राम जय जय राम मेरे राम की जय।
चलिए इसी के साथ फिलहाल के लिए भाग्यफल में इतना ही। आप बने रहें zee rajasthan के साथ। नमस्कार।